आपने पेट्रोल पंप के स्कैम के बारे में बहुत सुना रहेगा, बहुत वीडियोज देखे भी रहेंगे, एक फिल्म की शुटिंग भी थी, शुट आउट अट वड़ाला, और यहां पे है BMW भीया, जी टी भी है, इसका गेर थोड़ा उल्टा है, लिवर हमेशा सामने रह सिस्ट करता है ना गयरेज में जाके वह मेरे राइड के खर्के से जादा है, आज एक शॉर्ट मूग नहीं बनाया था, संडे है, संडे राइड्स टो टोली बंध होगी है, मेरी इसके लिए फिर उनकल रहे हूँ हर जगपे अब हाँ अभी कर इस नेल्स नए वीडियो है, पॉलिशन ये सब चल रहा है तो प्रॉपर जगा ही नहीं है मुंबई में चिल कर नहीं इसके लिए फिर मैं मेरी बाइक निकालता हूं कभी-कभी और एक राउंड आसपार जाके आता हूं सेम अभी करने वालो निकलता हूं मैं बाकी की कहानी अपने हिलमेट से ड़ा है काहे वीडियो मुझे ऐसा भी मिला था उसमें की मीटर एक साइड में चालू रहता है यह मेरे खाल से नाकपूर का एक रील बहुत वायरल हुआ था बहुत पहले और दूसरा मतलब जबी आप पेट्रोल भरते हो तो मीटर हमेशा जीरो से पास के बीच में शुरू होना चीए ल लागया बट कभी भी आप पेट्रोल भरोगे तो यह चीज़ ध्यान में रखना की इनिशियल जो वैल्यू है नंबर है वो जीरो टू फाइव के बीच में रहे इस मौल लेवान छोटी सी जानकारी सुनने के लिए धन्यवाद अभी दूसरी जानकारी ऐसी है कि मैं जा रह जहां पर लोग चिल करने आते हैं और स्पेशली कपल्स हमारे जैसे सिंगल भी है जो वहां पर घुमने फिरने आते हैं बाइक चलाने आते हैं फोटोग्राफी करने के लिए आते हैं व्लॉक बनाने आते हैं तो यह जो आगे सीडिया है यहां से उपर तो वो स्ट्रेट ज जो मैंने सीडिया आपको दिखाई थी वो यहां पर आते हैं और यहां पर एक फिल्म की शुटिंग भी थी शुट आउट अट वडाला जो आपने वे ट्रेन का सीन देखा रहेगा नीचे से ट्रेन जा रही है सो वही स्पॉट से उन्होंने शुट किया था बहुत से लोग उस पॉइंट पे भी रुखते हैं संसेट के लिए क्यूंकि संसेट वहां से काफी अच्छा दिखता है और मेरे राइट साइड में है इसकॉन टेंपल अबी बंद हो गया है नौ बजए मेरे खाल से बंद होता है और जिन लोगों ने घर बना के रखें नाइदर यहार वेरी मच ब्लेस्ट कह सकते क्यूंकि बहुत शान जगा है बहुत पीसफुल जगा है कोई पॉलिशन नहीं कोई आवाज नहीं एकदम शानती में यह लोग रहते हैं यहां पर अभी चार-पाच काफे भी है और यहां पर है अपनी दोस्ति लोग बहुत देरी से मैं आया हूँ आई गैस और यहां पर है BMW भीया जीटी भी है सो कुनाल पाटल भाई कैसे हो कैसे हो बस बढ़िया अगा डायरेक्ट चालो है लगत देतो है सो बाइक सो रही अभी एक्सेंज वो डॉमिनर चलाएंगे मैं यह चलाओंगा आज तुसरी गाड़ी भी है जीटी नवीन गेतली गई अच्छा क्या हो गया बाबा इसका चा भी हाँ बहूत दिनों के बाद यह चला रहू लास्ट टाइम जो मैंने रील डाली थी BMW पर तो वह रील इसी पर शूट की थी इंस्टा 360 पर फिर से मौका मिला है जीटी एक बार ट्राइक करने है जिन्दगी में जीटी सिर्फ एकी भी बाइक देखी रहेगी ना काफी साइलेंट बाइक लगती है कॉंटिनेंटल जीटी एंड दूसरी इंटर्शेप्टर चलो थोड़ा टेस्ट करते है इसको भयानक पावर भयानक बड़ी करेजी मशीन है यह और यह इसका भी बाप है क्योंकि यह 650 है 310 है लेकिन दोनों भी अच्छे का से भागती है और हर बाइकर का एक सपना रहता है कि हर एक कैटेगीरी की बाइक अपने पास रहे और वैसा ही मेरा क्टेगीरी बाइक लेने का भी मन है जो मैझ स्पोर्ट्स कैटेगीरी की बाइक लेने का सहसे रहा है तो गुव थेसे रफ्शलिवनेंट लोंगा ता कि इधर ऐसे माट अई सब्स्टेश Mussolk पि सब्सक्रणी सर्थे तो में राइड के वक्त अगर ऐसा प्रॉब्लेम आ गया तो पूरी राइड के वाट लग जाएगी चला भाई वजन्दार है और यह बाइक एक्चली नहीं है इसमें ज्यादा कुछ अभी तक मॉडिफिकेशन नहीं हुआ है क्रैश गड़ लगाना बाकी है और में चीज एक बात मुझे अच्छी लगती है कि वो साइलेंसर स्टॉक है मतलब जादा आवज नहीं करती है इसको स्टार्ट का से करें भाई इसका गेर थोड़ा उल्टा है लिवर हमेशा सामने रहता है इसका पीछे दिया है पहले थोड़ा आराम से चलाओंगा मैं क्योंकि फर्स्ट टाइम चला रहू ओह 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 इंजिन क्या स्मूध है भाई इसका ये बहुत बढ़िया बहुत स्मूध है कि दॉमिनार के लिए दे दो एक साड़े छे सो का इंजिन कि फर्स्ट पर देखते कितना भागती है अगर चलाने वाले में स्कील्स हो तो कोई भी गाड़ी दो उसको बरबर भगाएगा हो जो मेरे में नहीं है विलान में इसके लिए मैं पीचे रहे गया सर राइड का कुछ प्लान कुछ है नॉट एट नॉट इट बट इस तो बता दो इस तो बता दो इन के समाधान के लिए अगर नहीं जमता है तो नहीं आएंगे अगर चुटी मिलग तो आजाएंगे और मैं ऐसे जगपे जा रहा हूँ जहां पर के सकते की बारा जोतिर लिंग में से वह एक जोतिर लिंग है तो अभी आप गिस करों नेक्स्ट मंत में राइड उसके पहले बाइक का काम करना और जो मैंने खर्चा पास करा है ना गैरेज में जाके वह मेरे राइड के खर्चे से ज्यादा है ऐसी कंडिशन है तो बड़ी वाइक लोगे तो यह है उसमें भी अपनी बामिनार इसके लिए थोड़ा सस्ते में निपड जाता है नहीं तो भी वाट लग जाती रही जितने भ वोगों ने फिर भी पूछा है कि भाई रूट के बारे में बताओ या फिर सी एंजी पम कहा पे है वो बताओ अल्दो वीडियो में मैंने सब इंक्लूड किया है बट अगर कोई पूछता है तो उनको में रिपला दे रहा हूँ तो आने वाले राइड में मैं यही देखने राइड है तो बीच में कितने व्लॉग बनते हैं मुस्टली में दस से बारा व्लॉग जो भी है प्रॉपर तरीके से बनाने का सोचने वाला हूँ अगर बन गए तो मेरे लिए अचीविमेंट है आपको देखने मिल जाएंगी नहीं नहीं जगा अगर आपने देखी नहीं आपको टिब्स देने हैं इन्फरमेशन शेर करने हैं प्लीज डू शेर दाट आपको नेक्स वीडियो में तिल देन बी पॉजिटिव एंड कीप गोईंग